Hello friends, welcome to SafaltaMantra. दोस्तों, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती मामले में एक बार फिर से अपडेट लेकर आप सभी के बीच में आए। सुबह से काफ़ी लोग कॉल कर रहे हैं, पूछ रहे हैं कि क्या आज Merit List जारी होगी या नहीं होगी। तो इन सभी बातों पर हम लोग चर्चा करेंगे। इसके अलावा अन्य जो सूत्र बता रहे हैं कब जारी होगी, काउंसलिंग की विज्ञप्ति कई जिलों की आ गई है, इन सब के बारे में भी चर्चा की जाएगी। तो क्लास को एंड तक जरूर देखेगा। सबसे बड़ी, सबसे पहली बात है Merit List की। इसके पहले दोस्तों आपको बता दें कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लें। इसका लिंक आपको नीचे ही सबसे पहला लिंक दिया गया, वहाँ पर जाकर आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पर आपको सभी इंपॉर्टेंट अपडेट्स, न्यूज़ और फोटो वगैरह शेयर करते रहते हैं। तो देखिए, सबसे पहली बात है कि विज्ञप्ति कब जारी होगी। तो इसके लेकर देखिए न्यूज़पेपर में सीधे-सीधे दिया हुआ कि भर्ती की विज्ञप्ति जो है वो आज रात, चयन सूची जो है वो आज रात या फिर सोमवार सुबह आएगी। इसको लेकर पहले से ही कुछ आशंकाएं जता-, जताई जा रही थी कि ये सोमवार को आ सकती है। एक तो आज का दिन जो है संडे है और इसके अलावा कुछ अन्य कारण भी हो सकते हैं, लेकिन अभी ये क्लियर नहीं है क्योंकि पीएनपी का काम जो है या इस, इसके अलावा उत्तर प्रदेश सरकार का काम जो उस पर कुछ कहा नहीं जा सकता है। हो सकता है आज दोपहर के बाद ही जारी कर दी जाए, जैसा कि सुनने में आ रहा था सिर्फ सॉफ्टवेयर के माध्यम से सभी पूरे डाटा में से उनहत्तर हज़ार अभ्यर्थियों को उठाना था, तो वो कार्य लगभग संपन्न हो चुका है। शासन की ओर से जैसे ही पूरी, अ, पूरी जानकारी दे दी जाती है कि हाँ ये प्रोसेस आगे बढ़ाई जाए, तुरंत इस लिस्ट को जारी कर दिया जाएगा। तो चलिए पढ़ लेते हैं क्या दिया गया है। परिषदीय प्राथमिक स्कूलों में उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती की चयन सूची रविवार रात या फिर सोमवार सुबह जारी होगी। बेसिक शिक्षा परिषद की ओर से सत्रह मई को जारी टाइम टेबल के अनुसार इकतीस मई को जिलेवार आवंटन सूची जारी होनी थी, लेकिन बाद में मोबाइल नंबर संशोधन के लिए ऑनलाइन आवेदन की तिथि जो है वो दो दिन बढ़ा दी गई थी। छब्बीस के बाद अट्ठाईस तक आपके फॉर्म भरने की डेट बढ़ा दी गई थी, जिसकी वजह से जो कुल आवेदन मिले हैं एक लाख छत्तीस हज़ार छः सौ इक्कीस अभ्यर्थियों का बैकअप लेगी, फिर जिलेवार सूची जारी की जाएगी। और इसके अलावा दोस्तों आपको बता दें, काउंसलिंग को लेकर भी कई राज्य, कई जिलों ने अपनी विज्ञप्ति जारी कर दी है। उन विज्ञप्ति में आपको सभी मूल अभिलेख क्या-क्या चाहिए, कितनी फाइल चाहिए, पूरी जानकारी दी हुई है। तो कुछ एक दो जनपद की आपको विज्ञप्ति हम सामने दिखा देंगे। इसके अलावा देखिए लिखा है काउंसलिंग में जमा कराए जाएंगे मूल अभिलेख। तो सभी लोगों को पता होगा काउंसलिंग में जिसको जिस डिस्ट्रिक्ट में बुलाया जाएगा, जहां भी जाना होगा वहां पर अपने मूल अभिलेख लेकर जाना है। इसके अलावा अपने सभी अभिलेख की फ़ोटोकॉपी के लगभग चार सेट जरूर कंप्लीट करा लें। इसको लेकर एक क्लास हम ला चुके हैं जिसमें आपको सभी डॉक्यूमेंट्स की पूरी जानकारी दी गई थी। इसके अलावा जो आपका एफिडेविट बनना है वो आपके ज़िले के अकॉर्डिंग विज्ञप्ति में दिया हुआ है। तो देखिए ये कुछ महत्वपूर्ण दिशा निर्देशों के आधार पर आप लोग देख सकते हैं ये कि क्या क्या आपको चाहिए। एक बार फिर से आपको बता देते हैं, आवेदन पत्र चाहिए जो अभी भरा है और जो आपका, अ, दो हज़ार उन्नीस में भरा गया था उनहत्तर हज़ार एग्ज़ाम के पहले।
इसके अलावा ड्राफ्ट पाँच सौ रुपये का, उसमें आपका ड्राफ्ट के पीछे अभ्यर्थी का नाम, पिता का नाम, रजिस्ट्रेशन नंबर, ये लगभग सभी लोगों को लिखना होता है। इसके अलावा नोटरी, देखिए वहाँ पर अलग अलग पाँच बनवाए गए हैं दस दस रुपये के स्टाम्प पर गोरखपुर में, लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है, थोड़ा सा वेट कर लीजिए, देखना होगा कि आपके जनपद में किस प्रकार का ये शपथ पत्र एफिडेविट मंगाया गया है, क्योंकि आप अभी बनवा लें, पता लगे बाद में दूसरा प्रारूप दिया जाए तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है इस वजह से। इसके अलावा जो आपने आईडी प्रूफ लगाया हो, शिक्षा मित्रों के लिए उनकी नियुक्ति को लेकर जो कागज़ हो, प्रमाण पत्र हो, वो ऑनलाइन आवेदन जो देखिए उस समय किया था उसके, ये देखिए इसमें यहाँ पर एक चीज़ और मांगी गई है कि आपके सभी डॉक्यूमेंट्स और आप जो जॉब कर रहे हैं उससे रिलेटेड भी अलग अलग शपथ पत्र मांगे गए हैं। इसके अलावा ये आपको देखिए जो भर्ती का अंक पत्र था, टीटी का अंक पत्र, हाई स्कूल, इंटरमीडिएट, ग्रेजुएशन, इनके सबके डिग्री और मार्कशीट, इसके अलावा बीएड, बीटीसी जो कुछ भी हो उनके भी आपको मार्कशीट मांगे गए हैं। इसके अलावा बीएलएड, बीएड, डीएड विशेष शिक्षा, इन सभी लोगों को अपना एनसीटीई का जो एक कॉलेज का अप्रूव्ड लेटर होता है वो भी जमा करना है। अब देखना होगा अगर आपका कॉलेज बंद हो गया है तो एक बार चेक कर लीजिए, हो सकता है एनसीटीई पर पुरानी डेट में शो कर रहा हो, लेकिन काफ़ी लोगों को प्रॉब्लम हो रही, शो नहीं हो रहा है, तो वो लोग निश्चिंत रहें, कोई प्रॉब्लम ऐसी नहीं होगी। एक ज़्यादा हो एक, एक एफिडेविट आप लोग बनवा सकते हैं कि उस समय कॉलेज चल रहा था, अब कॉलेज बंद हो गया है, दस रुपये के स्टाम्प पर बनवा सकते हैं। बाकी ज़्यादा इसकी कोई इतनी बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, निपटा दिया जाएगा। तो चलिए इसके अलावा देखिए मुजफ्फरनगर नगर की भी विज्ञप्ति आ गई है, इसमें भी आपको सीधे सीधे दिया गया कि क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट चाहिए हैं। तो इसमें देखिए साफ साफ दिया गया है बी एड, बी एल एड और डी एड शिक्षा के अभ्यर्थियों को एन सी टी ई द्वारा कॉलेज के उत्तीर्ण वर्ष का मान्यता की कॉपी चाहिए है। तो काफ़ी लोगों के कॉलेज बंद हो चुके हैं तो उनके लिए प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन देख लीजिएगा कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, हो सकता है अभी आपको मिल जाए, कॉल करके देखेगा कॉलेज में या फिर एन सी टी ई की वेबसाइट में मैं भी चेक करके आपको जैसे ही कोई न्यूज़ मिलेगी तुरंत आपको उसके अकॉर्डिंग बता दिया जाएगा। इसमें देखिए स्वप्रमाणित दो सेट मंगाए गए साफ साफ, तो आपको स्वप्रमाणित यानी कि सेल्फ अटेस्टेड करके रखने दो सेट, वो आपको वहाँ जमा करने होंगे। इसके अलावा आगे बढ़ते हैं हम लोग तो एक जगह और ये देखिए गोरखपुर में इस प्रकार से ये आपके मूल अभिलेख दिए गए हैं, ये ये चाहिए हैं। इसके अलावा आपको दो फाइल नंबर एक और फाइल नंबर दो, ये दो फाइलों में वही सभी डॉक्यूमेंट लगे होने चाहिए, उसी क्रम में लगे होने चाहिए। ये संपूर्ण जानकारी आपको देनी थी और मेरिट लिस्ट जैसे ही जारी होगी तुरंत आपको सबसे पहले सटीक अपडेट के साथ दे दी जाएगी। सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। टेलीग्राम से जरूर जुड़िएगा, ये आपको इनकी सबकी जो जो डॉक्यूमेंट चाहिए सब कुछ जानकारी आपको वहाँ प्रोवाइड करते रहते हैं। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, जो आपके घर परिवार में सुपर टेट की तैयारी कर रहे हों उनको बता दीजिएगा सुपर टेट 2020 की सीटेट, यूपी टेट सब की तैयारी प्रारंभ हो चुकी है, जो कि आपके डेली शाम को साढ़े पाँच बजे क्लास होती है। सुबह की क्लास में हम लोग करंट अफेयर को कवर करते हैं, तो सभी क्लासेस को देखते रहिए। टेलीग्राम से जुड़ना मत भूलिएगा। थैंक यू दोस्तों, गुड बाय, टेक केयर।